पूलिस पर पत्थर भी नहीं पेके, बस में आग भी नहीं लगाया, स्कूल मार्केट बंद भी नहीं करवाया, ये किस तर का बंद है बॉस? ऐसा कुछ भी किये बिना ही एक आदमी ने ब्रिटिश वालों को भगा दिया था सर अबी तो बश शुरुआत है, दो पएर तक देखना, हर चगा आग लगीगी सर, वैसा करना है तो वो पुलिस या राज के गुण्डे ही कर सकते हैं सर, हम नहीं आत्माहत्या करने वाले किसाने सर हम हत्या करने वाले गुंडे नहीं है अगर किसान हो तो आटो क्यूं चला रहे हो किसान की तरह जी नहीं सकते और पढ़ाई हम करने ही सकते एक बार वो मैप देखिये सर तो हमारी काहनी समझ आएगी पिछले तीन सालों में तेलेरु के आसपास के गाउं के 900 खिसानों ने आत्मात्य कर ली थी सर ये आपके न्यूस चैनल्स में कभी कबार दिखाई देने वाली खबर हो सकती है सर पर वो आत्मा हत्याय नहीं थी सर हत्या थी ये 40 साल पहले एक वर्क के वोट्स के लिए शुरू हुई कहानी है एक समय में इशिया में सबसे साफ पाने की नदी तेलेरु में थी मचवारों और किसानों को एक समान रूप से जिन्दगी दिया करती थी पर उस नदी पर कबजा कर, कृत्रिम मचलियों का पालन बढ़ा कर एक व्यक्ती ने सारे मचवारों को अपना वोटर्स बना लिया उसके बाद सोसाइटी, लोन्स, लीज कहकर सारी नदी को अपने कबजे में लेकर आज सारे राज्य को अपने कबजे में ले चुकी है इसमें किसानों का क्या नुकसान हो रहा है मचलियों को डालने वाले कृत्री माहार के कारण पानी खराब हो गया नदी के बांध की वज़ज़ से पानी का स्तर कम हो गया समुद्रे की पानी के उल्टे बहाव के कारण उसके खारे पानी से लाखो एकड की खेती बरबाद हो गई कभी वो नदी ऑक्सिजन देती थी, आज जहरीली बन गई है सुप्रीम कोट के ओरडर के खिलाफ जाकर अपना कभजा बढ़ाती जा रहे हैं सर सरकार खुद गुंडों जैसा बढ़ताव करें तो हम जैसे लोग किसको जाकर सुनाएं सर मैंने बोला था ना फ्री राइड है हमारी कहाने पर विश्वास करोगे तो वही हमारा पेमेंट होगा सर सर उस दिन मैंने जो आपको कहा वो मन में मत रखिये आपको उन गुंडों से बचाने के लिए ही ऐसा कहना पड़ा उस पर छे मैनों से शूटेट साइड का ओडर है सर अगर पुलीस ही कुछ नहीं कर पाई तो आप क्या कर पाओगी सर उसे मार भी दिया तो उसकी जगा कोई और लेलेगा वैसे गदेश सिस्टम में पादा ना हो उसका ध्यान रखने वाले किसान हुआ अगा गण शॉट की तरह इंटेव्यू देकर इस आटो वाली के साथ एक चिल्ड बेर मारीए गा मरते दम तक याद रखोगे सर All the best sir thank you all the best झाल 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 ट्रेन में बार-बार तुमका इंजाइटी हो जाती है, पैनिक करते हो, फिर भी तुम्हें ट्रेन से ही जाना है इंसान को उसकी मेमरीज डिफाइन करती है उसे उनका सामना करना चाहिए, उसे भागना नहीं चाहिए वाटेवर यार ये, वहाँ दे ये, ये तो अटो आला है, वहीं तो जोती है, ये! ये! रुक जो! ये! रुक जो! ये! एए! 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 किसी ने कुछ कह दिया, तो क्या जोश में आकर अपनी जिन्दगी बरबाद कर लेगा? मेरी बात मान, नीचे आजा! M.I.T. छोड़ कर I.S. में आकर क्या हासिल कर लेगा? जिद की वज़े से किसी के हाथों मारा जाएगा, या फिर हवालात पहुंच जाएगा? या अमेरिका चला जाएगा और मैं शांती से जिऊंगा, बहुत खुश था! तौरा पढ़ने लेगा फिर इसे, जरा समझाओ इसको! I.S. की इंटर्व्यू में तीन में से कोई एक ही सेलेक्ट होता है ना जी? शायद ये फेल भी हो सकता है, अब अभी से इतनी चिंता क्यों कर रहे हैं? बहुत होश्यार हो, मैंस एक्जाम में 500 में एक पास होता है, जिसे इसने पास कर लिया है, अब इसके लिए इंटर्व्यू कौन जी बड़ी बात है? ए, तुझे अपने फैसले पर अफसोस होगा, नीचे आ जाना बेटा? अफसोस होने तक अपने तरीके से जीने दीजिए, मिस्टर दशरत, 25 साल का हो चुका हूँ, मेरे जिन्दगी मुझे जीने दीजिए. ए, पांच साल की उम्र से तु यही तो कर रहा है, फ्लाइट मिस हो जाएगी, नीचे आना. पापा, अब बस भी करो, उड़के जाएगा तो भी फ्लाइट नहीं मिलेगी, बिकार में चिला के ठकिये मत, चलिए अंदर चलते हैं, चलो बेटा. ए, लोग मिस्र दश्रत, इस दुनिया में सबसे अच्छी तरह से मेरे बारे में जानने वाले आप ही हो, टाइम पर टिकेट कैंसल किया होता, तो एक लाग रुपए बच जाते, अब उसे मेरे अकाउंट में मत चोड़ते ना. अगर तुझे अमेरिका नहीं जाना है, तो घर में मत आना. आप इसे घर से क्यों निकाल रहे हैं? यह अपनी मर्जी से पला बढ़ा है, और अब अपनी मर्जी से जीना चाहता है, इसे अमारी जरूरत ही क्या है? सुन भाई, अपना पेंटाउस रेंट पर देगा, कम से कम वहाँ पापा तो नहीं होंगे, पांच हजार एक्स्ट्रा दूँगा. बहुत फिक चुका है, चला भी. वो बैग भी उठा ले. वो फासा तीला पर खड़े होकर सिंबा को ना मुड़कर देखके भाग जाने को बोला था. पर मुसफा भी तो भाग सकते थे. सिंबा को बचाने के लिए दुश्मनों से लड़ाई करनी थी ना. डाड़ी को देखके 24 दिन हो गए है, अंटी. फोन भी नहीं किया उन्होंन इतना मिस कर रही हो ना उतना ही डाड़ी भी तुम्हे मिस कर रहे होंगे. इधर देखो, तुम अगर अच्छे से स्कूल जाओगी ना तो डाड़ी आ जाएंगे. मैरा, हाई, एनी न्यूस? नो. पुलीस नहीं क्या कहा? एज यूज्वल, कह रहे हैं कि ढूंड रहे हैं. ओ गॉड़. तुम्हें हॉस्पिटल से कोई क्लू मिल पाया कि अभी तक? नाथिंग, यार. आफ लेट यू नो, इफ आफाइंड एनीफिंग. मैरा, मैरा. हाँ. तुम्हारे भाईया के मिसिंग होने से इसका क्यी कनिक्शन है या नहीं बता नहीं? पर जिस दिन वो गायब हुए थे, कुना नाम का एगुंडा पर उनके पास कांसल्टेशन के लिए आया था. नर्स ने मुझे बताया. क्या यही लोग तंत्र है? पिछले हफ़ते हुए मतदान में बूत ओपन हुए एक घंटे के अंदर ही अपना वो ट्रीक होने वाली युवक का सवाल पूछना गलत है क्या? सवाल गलत सही का नहीं है. एक वोट के चूप जाने से सारी विवस्था को दोशी ठहराना ये गलत है. विवस्था के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज ना रखने वाले ऐसे मूर्ख अगर देश छोड़ कर चले जाए तो ही बहतर है. विवस्था के खिलाफ खड़े होने वाले हर इंसान को एंटी नेशनल कहकर उन्हें देश से भगाने के लिए देश कोई उनके बाब की जागेर नहीं है. कुछ युवक का यही कहना है. देश में रहते हुए सिस्टेम से लड़ने पर फाइदे की जिगे नुकसान हो जाता है. अरे आखिर है कहां पर न्यूज? अरे अचानक से फैली हुए न्यूज है यह. हां बता ना, सच बोल, तुने जगड़ा किया न, बोल तुनी रहा, नहीं छोड़ू की. दिदी, रुको. जूट बोलने लगा है तु, बोल, सच बता मुझे, क्या किया तुने, स्कूल में जगड़ा किया? क्या जानवरों की तरा मार रही हो, यह क्या बात हुई? क्या हुए, इसी से पूछ लो, क्रिकेट खेलते हुए नाक की हड़ी तूट गई है, और इसने स्कूल में जगड़ा भी किया है, जब तक मैं नहीं जाओंगी, इसकी स्कूल में एंट्री नहीं है, स्कूल बस वाले ने अभी बताया. क्या, इसकी जान लोगी, तेरेज कहीं और नहीं, परकि माबाप के रूप में घर में ही होते हैं, तू बहुत अच्छी नसियत दे रहा है उसे, तुम जाओ, मैं जाओंगा इसके साथ, ठीक है, तुम ही जाना, मामा जो हो, एक्सक्यूज मी सर, येस, कम इन, येस, सर, आपका बेटा है, ये आपके बच्चे है, इनकी बुवा हूँ, मैं इसका मामा हूँ, बोलिया, वोट्स दे प्रोब्लम, I love you, if you love me, circle yes, if you don't, circle no. हलो, मैंने तुम्हें लव लेटर नहीं दिया है, तुम्हारे भाणजे ने मेरी भातीजी को दिया है, तो अब बताईए, अब मैं क्या करूं, क्या पूछ रहे हो, क्या करें, चाटा मारो इसके गाल पे, उसे चाटा लगाओंगा, तो उसकी फिलिंग्स मर जाएंगी, क्या, शेमलेस थिंग, एक्स्क्यूज मी, आपके एक्सेंट से लगता है, कि आप अमेरिका में पली बढ़ी हो, ये इस पे सरकल कि इसने बनाया, तो ये देखकर, इसने इसकी नाख फोड़ दी, और इसने उसकी नाख फोड़ दी, है न, पीट को मारने वाला मैं नहीं, इसमें शेम फिल करने जैसा कुछ भी नहीं है, उनके मन में जो लव हो अलग है, और आपके मन में जो लव हो अलग है, बच्चों के नजर में लव का मतलब है, सिर्फ पसंद, बच्चे अपनी बढ़ती उम्र में हर कदम पर एक नए रिलेशनशिप के बारे में सीखते है, उन्हें हम जितना प्यॉर्ली देखेंगे, वो भी उतना ही प्यॉर्ली देखेंगे. सुनो, आरिया, आंटी को सॉरी बोलकर, फिर कभी प्रिया से बात नहीं करोगे, प्रॉमिस करो. I am sorry. Long wait. Pete, आरिया को तुमने मारा, इसलिए तुम सॉरी बोलोगे. एक मिनट, आप क्यू सॉरी बोल रहे हो, ऐसे गधों को एक टांग पर पूरे स्कूल में दोड़ाना चाहिए, वरना हर लड़का, हर लड़की को लव लेटर देता फिरेगा हमारे स्कूल में. इस तरह सब के सामने पनीश करने के वज़े से ही, वह ऐसा करते हैं. इन्हे तो लव शब्त का मतलब भी नहीं पता है. प्लीज इन्हे छोड़ दीजे सर. No, no. I won't accept this settlement. Right now, I am suspending this boy with immediate... It's okay, sir. I am withdrawing my complaint. Priya, Pete, come let's go. Okay. Sir, आप अपने घर के फ्रस्ट्रेशन्स स्कूल में लेकर मत आईए. Thank you, sir. चलो, Arya. Excuse me. My name is Abhi. Hi, Myra. आपको अद्राज नहों, तो हम थोड़ा वक्त साथ बिता सकते हैं. Excuse me? Uh, मतलब, क्या आप मेरे भतीजे के साथ और मैं आपके बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकता हूँ? Sure. Okay, please. What do you want to talk? Why? तुझे हिंदी नहीं याती? याती है, पर उसे पसंद नहीं है. अरे मेरी गुडिया, तुम्हें इतनी अच्छी हिंदी किस ने सिखाई? मेरे पापा ने. Oh, ठेक है. तुम्हारी आंटी क्या करती है? और यहां और कितने देन रहेगी? मैरा आंटी टीनिटी कॉलज की मिजिक स्टूडेंट है. डाइडी के रिसर्च सिंटर से वापस लोटने तक, वो यहीं रुकेंगी. इसके बाद अमेरिका चली जाएंगी. ओहु, तो परदेसी पंची है. ठेक है, मेरा छोटा सा पजल सॉल्फ करोगी. तुम हो गोरी, और यह है देसी गोरा, और तुम्हारी बुआ है देसी. तो इतनी छोटी सी फैमिली में इतने रेसेस कैसे हो गाए? दुम है, टाधी आमेरिकान है, बीकशस कैसे पाता。 पर मेरी ममी मर गई. अरे मेरे गुढिया, आन्युक्स वेटा। है यह नफ्यू स्मार्ट बोई यह सच वेल मैंनेट किद्ज थैंक यू आम सो सुर्य अबाट देर मॉधर थैंक्स फो यूर कंसर्ण सुनाय आप मुजिक स्टुडेंट अगर आपको लोकल मुजिक करना हो या तेलोरू में गूमना हो तो मुझे बताए आपको यूजर अगरो कम कियो는 अरिया, आँनी ने मेरे बार में कुछ बनी पूछाँ अलब कारते हो, बूछ रहीती तो तुमन裡 क्या बताया? अलब क्या बताया? एएएएएएएमेएए मेंगा में ती पाड़ और तैलू कुरमें बेकार गुमते हो अजसा बताया आंध्रा समाज पार्टी से अलग होकर आंध्रा प्रचा पार्टी की स्थापना कर पहले चुनाओं में ही जबर्दस जीत हासिल करने वाली श्रीमती विशाखावानी को देश के कोने-कोने से प्रांधिय पार्टी का अभिननदन मिल रहा है यहां ऐसे हालातों में केंद्र में ज्यादा में जीत हासिल करने वाली इंडियन डेमोकरिटिक पार्टी को हमारा साथ नहीं मिलेगा ऐसा सबस्ट किया विशाखावानी श्रीमती विशाखावानी जी के बेटे कई कलूरी MLA विश्नु वर्धन को कवर्नर रमाकान जी ने सरकार की तैयारी के लिए चुनाओती दी है कानून और निया विवस्था को दबाव में आए बेना इमांदारी से काम करना चाहिए नई सरकार के आते ही राज्य में नौ कलेक्टर्स, छे एस्पी और दो जज़िस की बदली हो गई है मैडम, अब तक 30% इन्वेस्ट किया है अब कैंसल करेंगे तो हमें कमपनी बंद करनी पड़ेगी अगर ऐसा हुआ, तो नई कमपनीज भी इन्वेस्ट करने की हिम्मत नहीं करेंगे लाखों लोगों की नौकरी चली जाएगी, एकोनॉमी भी डाउन हो जाएगी आप लोग सिर्फ अपनी कमपनी के बारे में सूचिए, एकोनॉमी के बारे में सूचने के लिए हम है अब क्या करें आप ही बदाईए मैडम उस पार्टी के लिए जो किया, वही किजिए वाक, मत, विद्या, व्यापार, पेशा जैसे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना होगा गुना भाई आया है अरे, अंदर लेकर आना चाहिए था, कॉफी पी लेते अगर हर जगा कॉफी पीएंगे, तो बेट खराब हो जाएगा फैक्टरी में कितने लोग काम करते हैं? पांच हजार लोग महिने का कुल पगार कितना होगा? कम से कम तीन करोड तो वो तीन करोड इस अकाउन में डाल दोगे, तो वर्कर्स को पगार हम देंगे जरकार को लेने वाले हर ज़रूरी फैसले में जनता की राय लेनी चाहिए, जैसे प्लेबिसाइट्स मुर्डर भी करना हो, तो सोच समझ कर करना होगा तभी अपोजेशन डिफेंस में आ जाएगी उससे हमारी सिंदी की बरबाद हो चुकी है, हम चिल्ला कर कह रहे है, तो वापस नए आतिकरमन की क्या बात कर रहे है अगर वो इलेक्शन जीते हैं, तो वो क्या सोच रहे है, कि वो कुछ भी करेंगे इस जीयों से बादित किसा नोने के नाते, इस मेने के सोला तारिक को सारे जिले में बंद का ऐलान करता हूँ देख रहा है इनकी हालत, गवर्मेंट का बदलना यानि पुराने गुंडे अंदर जाकर नए गुंडों का बाहर आना है ये ग्रब रेविश के दिन आकर नकली डॉक्यमेंट्स दिखा कर जगा मेरी ये बोल रहे है, क्या हम पागल लगते हैं क्या इतने सारे एक्जेम्स को लिख चुका है, अब इंटरव्यू के लिए भी इतनी सारी बुक्स पढ़ना है इंटरव्यू केली कोई सेपरेट सिलाबस नहीं होता, इसलिए इतनी बुक्स पढ़नी पढ़ती है अब समझाना तू, क्यों मैं ऐसे टॉर्चर एक्जेम्स नहीं देता हूँ शे मैने से इस जगा पर घर बना रहा था, तब तुम्हें दिखाए नहीं दिया अबे तू बना रहा था ना, इसलिए मैंने सोचा, सीधे घर बनने के बाद हल्ला बोलने के लिए इंतजार करते हैं ठेकी जगा को दो लोगों को बेचनी के लिए वो कोई पागल नहीं है मेरी जमीन पर घर बना कर मुझसे जबान लड़ा रहा है तू हमारी जंदगी से वैसे भी खेती दूद कर चुके हो तुम, दिन रात महनत कर बना इस घर को भी तुम चीनना चाहते हो मुझसे बरबाद हो जाओगे तुम, बरबाद हो जाओगे यह देखो ओरिजनल डोकेमेंट्स मेरा भी ओरिजनल है ऊड़ो ले और ओर तो शुट है टो आ ant काट दूगा तेरे डोकेमेंट्स सही है हाँ, वो जब मैंने खरीदा तब बदल गया बदल गया तो कौर्ट में जानी की जुरत तुम्हे है एक लीगल प्रापरटी में जबर्दसी कुसने के जुर्म में अगर मैं तुम्हें मार भीतू तो भी वो जुर्म नहीं है भाई कहां से हैं पता लगाओ रे तुम्हारा क्या है बुडिया अब किसके आरती उतारना चाहती हो चल देकर पुढ़े वह बुडिया कर दो वोई कोट का ओर्डर मांग रहा था ना कोट खुद आ चुका है देखने में तो लगता है कि किताबी कीडे हो तुम जैसे कीडे जब तक किताबों में रहते हैं तब तक ही सुरक्षित हैं बाहर निकल कर बेकार की चीज़ें में टांग अड़ाएंगे तो हमारे पैरों के नीचे गिर कर कुछले जाते हैं जाओ अपने किताबों में जाकर छुप जाओ बेकार में पैदा होकर बेकार में बढ़ रहा है तु सहीखा पैदा होते ही छुरी हाथ में लेकर बेकार में टांग अड़ाने वालों को मारते हुए बड़ा हुआ हूँ जान बड़ी नाजुक चीज है रहे उफ करते ही बच चाती है कई लाइट नीचे कर नीचे कर रहे नीचे कर बुलाना कौन हो तु रहे हमारी बिच में कोई प्राफल्म है तो हम सौल्फ करेंगे ना अपना हीरोसम जाकर आपने बाप के पास दिखा एक प्लोट पर दो सर्वे नंबर्स दो प्लोट जैसे बंपर ओफर दे कर हमारी जिंदीगी को मिटी में मिलाने वाले तुमारे बाप जैसे ऑफिसर्स ही हैं जाकर अपना धर महां दिखाओ जाओ ए जाओ ना तु इन सब के बीच में क्यों फसना जाता है यार वह चाकू अंदर रखो हम आपस में बात करते हैं ना बात करने जैसा कुछ नहीं है रहे उस तेलरीक ओपर कुछ बंद का एलान किया था ना उसे पीछे ले वरना तुझे मार कर तेरी ही पीवी के साथ तेरे ही घर में घर बसांग हाँ किसे बात कर रही है फैंसे किसे बात कर रही है फैंसे कितना वठ लगेगा कभी कभी दो तीन घंटे यह पूरा दिन Oh no, just ask her, no? I can't, let her finish, no? So, what are you doing? How can you say that, you insensitive bastard? You must be a moron to even suggest that. I saw a glimpse of my future with you and scary. Just stop your bullshit. Who is she shouting at? Fiancé, are they breaking up? I don't know. Aunty, are you breaking up with Nitin Uncle? Who are you talking to? Arya is asking if we are going to the bird sanctuary. Priya, please hang up the phone and do your homework. Why Arya? Break up, what? What do I know? Mama ji, take me to the bird sanctuary. Please? Hey, I have my interview in a week and I'll take you to the bird sanctuary. Go and ask your grandma. Go. No, that's very boring. Please, Mama ji, take me. No, not a bad career. Hey, this is Myra. Oh, hi, hi, hi. I promised to the bird sanctuary that I would take you to the bird sanctuary. But my mood is not good. If you don't mind and if you are free, what would you take? Of course, I am free only. In fact, I was bored. I will take you. Thank you. I'll see you. Hello, hello, Myra. Yeah? You told me that your mood is not good. You also go with me, you'll feel good. I promise. You won't regret it. I'm telling you, you'll be great. Please join us. Okay. Okay. Break up, it's already ready. Keep up. Okay. Keep up. We won. Yeah. It was fun. इनके पापा रिसर्ज के काम से अफ्रिका गएं कहकर बच्चों से जूट बोल चुके हैं और उस बात पर यकीन कर ये लोग खुश हैं ये खुशी उनके चेहरे से कब गायब हो जाएगी सोचकर ही डर लगता है बहिया को गायब हुए तीस दिन से जादा हो चुके हैं उनके साथ क्या हुआ कुछ नहीं पता जिस दिन वो गायब हुए उसी दिन गुना नाम के गुंडे से मिले ये बात जानकर तो और भी डर लग रहा है पुलिस है कि बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रही है सर वरुन मिस हुआ उसके पहले वो कलेक्टर से मिला था मिस हुआ उसी दिन गुना नाम का गुंडा वरुन से मिला था ये किड्नैप केस है सर आपको क्यों नहीं लग रहा है मतलब क्या कहना है तुम्हें मैंने कलेक्टर ने कुंडो ने मिलकर तुमारे भाया को किड्नेप किया है क्या मैं बच्चों को अडॉप्ट करके अपने साथ अमेरिका ले जाना चाहती हूँ बच्चे इंडियन सिटिजन होने की वज़ा से उनके पैरेंट्स की सिगनेचर चाहिए या फिर उनके डेथ सर्टिफिकेट्स चाहिए डेथ सर्टिफिकेट्स देरेंगे इसलाइक अम स्टॉक इं लिम्बो विदाओट कॉन्क्लूजिन तु दा केस ऐसी सिचुएशन में मेरे लिए बच्चों से बढ़ कर और कुछ भी नहीं है इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया मायरा लड़कियों की ममताना देखने वाला इंसान नहीं हो सकता इस सिचुएशन में तुम ही उन बच्चों की माह हो यह समझने वाला ही तुम्हारी लाइफ में होना चाहिए सब ठीक हो जाएगा हलो मायरा हैंसन येस क्या एक बार आप ओफिस आ सकती है ओके हुआ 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 है तेलर उमें मचलिया पकड़ते वक्त मिलिया है इने आसपास कहीं पर भी बॉड़ी नहीं मिली है उनके कपड़ों पर ब्लड स्टेंस भी नहीं है तुमारे भाईया उनकी वाइफ के गुजर जाने के बाद डिप्रेशन की वज़ा से अलकोहॉलिक हो चुके थे हमें इन्वेस्टिकेशन से पता चला है सुइसाइड टेंडनसी भी हो सकती है ऐसा पता चला है सर एक पर उन बच्चों को देखिये सर कोई भी पिता उन्हें छोड़कर स्यूसाइड करने की सोच सकता है आप कोई साइक्याटरिस्ट हो सुइसाइड करने वाले का माइन्डसेट कैसा होता यह जानते हो क्या तुम इस केस को सॉल्फ करने से जदा आपको इसे सुइसाइड के उसबनाने में ही जदा इंटरस्ट लग रहा है बलड स्टेंस नहीं है तो सीउसाइड हो गया कह कर लिग दोगे बॉड़ी ढूनने की जरूराती नहीं है वो नदी जाकर समंदर से मिलती हैं कहां जाकर तलाचिले बता सकते हो बिना प्रैक्टिकल नॉलेज के बात मत करो देखिए अगर उन बच्चों की कस्टडी आपको चाहिए हो तो एक तो आपके भाया की दस्तगत चाहिए होगी या फिर उनकी डेट सर्टिफिकेट चाहिए शायद हमें बॉड़ी मिल जाएगी इस होप में इस केस को ओपन रखकर इसी तरह टाइम बेस्ट अगर करेंगे या फिर डेट सर्टिफिकेट लेकर अमेरिका जाकर अपने बच्चों का फ्यूचर संभालेंगी ये एक बार अच्छे से सोच लीजिए ये सेटिल्मेंट में दिखने वाला टैलेंट केस सॉल्व करने में दिखाईए सर इसे लोक अप में लेके जाओ हाँ जिकर चाहिए और क्या कर सत्यों यूनिफॉर्म अच्टे कोन कर अभी स्टॉप इस बताइए कहां साइन करना है मायरा और यू आट ओफ यू माइंट यह मृडर है जानते हुए भी यह लोग ड्रामा कर रहे हैं तुम क्यों नहीं समझ रही हो समझ रही हूँ इसले कहां केस क्लोस कर दो उनके लिए प्लीज लीव दिस डैडी को किसने मारा होगा डैडी को किसी ने नहीं मारा बेठा वो मम्मी के पास चले गए लेकिन मायरा अंटी तुम्हें डैडी से ज्यादा प्यार करेंगी पानी की विमुक्ती इसां की परदी तैलोरू माफिया का अंगों आचारिए सर आज बंद है गाड़ी स्कूल में पाक कर दीजिए आपको जाना है हमारे आटो वाले ड्रॉप कर देंगे गाड़ी स्टेशन में रखकर दिल्ली जाना है, आने तक तिन दी निहा रहेगी, क्या बाइक? सर, पर्यावरंट संग के अंदर गत ही बंद हो रहा है, सर, गाड़ी को कुछ नहीं होगा इसका मतलब ये लोग हमें बंद के नाम पे लूट रहे हैं सर, आज सबके लिए फ्री राइट से, सर पूलिस पर पत्थर भी नहीं पेके, बस में आग भी नहीं लगाया स्कूल मार्केट बंद भी नहीं करवाया, ये किस तर का बंद है, बॉस? ऐसा कुछ भी किये बिना ही एक आदमी ने ब्रिटिश वालों को भगा दिया था, सर अभी तो बच शुरुवात है, दो पैर तक देखना, हर जगा आग लगीगी सर, वैसा करना है तो वो पुलिस या राज के गुंड़े ही कर सकते हैं, सर, हम नहीं आत्मा हत्या करने वाले किसाने, सर, हम हत्या करने वाले गुंड़े नहीं है, अगर किसान हो तो आटो क्यूं चला रहे हो, किसान की तरह जी नहीं सकते हैं, और पढ़ाई हम करने ही सकते हैं, एक बार वो मैप देखिए, सर, तो हमारी कहानी समझ आएगी, पिछले तीन साल में तेले रुके आसपास के गाउं के 900 किसानों ने आत्मा आत्या कर ली थी, सर, ये आपके न्यूस चैनल्स में कभी कबार दिखाई देने वाली खबर हो सकती है, सर, पर वो आत्मा हत्या है नहीं थी, सर, हत्या थी, ये 40 साल पहले एक वर्क के वोट्स के लिए शुरू की कहानी है, एक समय में एशिया में सबसे साफ पानी की नदी तेले रुमी थी, मचवारों और किसानों को एक समान रूप से जिंदेगी दिया करती थी, पर उस नदी पर कबजा कर, कृत्रिम मचलियों का पालन बढ़ा कर, एक व्यक्ति ने सारे मचवारों को अपना वोटर बना लिया, उसके बाद सोसाइटी, लोण्स, लीज कहकर सारी नदी को अपने कब्जे में लेकर उनी वोटर्स को अपनी व्यवस्था में गुलाम बना चुकी है, हजारों करोडों का सामराज्य बना चुकी है, उस व्यक्ति का नाम है विशाखावानी, उस व्यक्ति का ना कारण पानी खराब हो गया, नदी के बांद की वज़े से पानी का स्तर कम हो गया, समुद्रे की पानी के उल्टे बहाव के कारण उसके खारे पानी से लाखो एकड की खेती बर्बाद हो गई, कभी वो नदी ऑक्सिजन देती थी, आज जहरीली बन गई है, सुप्रिम कोट के कि खिलाफ जाकर अपना कभजा बढ़ाती जा रहे हैं, सर, सरकार खुद गुंडों जैसा बरताव करें, तो हम जैसे लोग किसको जाकर सुनाएं? सर, मैंने बोला था ना, फ्री राइड है, हमारी कहाने पर विश्वास करोगे, तो वही हमारा पेमेंट होगा, सर, सर, उस दिन मैंने जो आपको कहा वो मन में मत रखिये, आपको उन गुंडों से बचाने के लिए ही ऐसा कहना पड़ा, उस पर छे मैनों से शूटेट साइट का ओडर है, सर, अगर पुलिस ही कुछ नहीं कर पाई, तो आप क्या कर पाओगी, सर, उसे मार भी दिया, तो उसक all the best sir, thank you all the best लुट त्रेन में बार बार तुमका इंजाइटी हो जाती है, पैनिक करते हो, फिर भी तुम्हें ट्रेन से ही जाना है इंसान को उसकी मेमरीज डिफाइन करती है उसे उनका सामना करना चाहिए, उसे भागना नहीं चाहिए वाटेवर यार यह वहादे फिर भी तो अटो आला है यह वहीं तो और टूद रुकियों झाँ य है रुकियों है एए! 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 इतिहास में टेलरू की प्रमुखता क्या है? कम से कम दस शताप्त पहले वेंगी राजाओने शासन की अपरांत है. Can you name it tourist attraction of your place? टेलरू. सारे IAS ओफिसर करप्ट हैसी अववा है. इस पर अपर क्या opinion है? पूरी सिस्टम ही करप्ट है सर तो सारे करप्ट है सर. With all due respect. क्या आप में से कोई ओफिसर्स हैं जो करप्ट नहीं है? हेदराबाद में हुए रेपिस्ट लाइव एंकाउंटर पर तुम्हारी क्या राय है? कैसे? सब के लिए एक समान रूप से काम करना ही न्याय है सर. आलसी पंदेरी करना पक्षपात से चंता का न्याय व्यवस्था के उपर का भरोसा तोड़ने का काम ही कर रही है हमारी न्याय व्यवस्था. इस पर राजनीती ने टेंपरेरी सोलुशन जो ढूंडा था वो था एंकाउंटर. अगर वही उन्रे एपिस्ट में से कोई मंत्री का बेटा हो, तो क्या उसका एंकाउंटर होगा सर? मिस्टर अभिराम, आपके पास के गाउं में, इंटरकास्ट मेरेज करने वाली है कि वह जोड़ी का गाउं के लोग विरोध कर रहे हैं, और दूसरा गाउं एक लड़की पर ऐसे डेटेक कर रहा है, पहले आप कौन से गाउं जाएंगे? जो काउं नस्दीख होगा उसी काउं में पहले जाऊंगा, सर? What's the point of this question, सर? 22 में पहले कौन साद हो आता है? मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया? कोई भी आंसर दो, वो करेक्ट ही होगा. तो वो परसनेलिटी इंटर्व्यू कैसे हुआ, सर? या फिर सिस्टम में इंटर होने से पहले ही, राइट या रॉंग नहीं होता, ये कहकर कॉम्प्रोमाइस कना सिखा रहा हूँ. मिस्टर अभिराम, आर यू चैलेंजिंग दा इंटेगरिटी अफ दिस बोर्ड? नो सर, आम चैलेंजिंग दी इंटर्विटी अफ दी इंटर्व सिस्टम सर. तो फिर इस एटिट्यूट के साथ, उस सिस्टम में कैसे फिट हो गे? फिट होने के लिए सिस्टम ही कहा है, सर? राज की अनायक, सरकारी नौकर कोर्ट के दीन खोड़े, सम्विधान को समानता से खीचते हुए एक दूसरे की, खलती को खंडित करते हुए आगे बढ़ेंगे, तब ही ये गाड़ी सड़क पर रहेगी, सर. पर सत्ता की नशे में धुद्ध ये राज की खोड़ा, अगर रास्ता भठक कर बाकी के दो खोड़ों को अपनी मर्जे के मताबिक चला रहा है, तो सिस्टम कैसे बचेगा, सर? सर, कई लाखों लोगों को फिल्टर करके मिले हुए, वैल्योबल प्रिंट्स को सिस्टम में धक्यला जा रहा है, पर उन्हें सचाई के साथ काम करने का मौका कहां मिलता है, सर? अगर ये परस्नेलिटी इंटर्व्यू है, तो ये परस्नेलिटी वहाँ कैसे मिस हो रही है, सर? जिन्हें समाज में रहने का हक नहीं है, वो गुंडे, तिन तहाड़े मासुम बेक असुरों की जान ले रहे हैं, तो उन्हें कंट्रोल करने वाली विवस्था ही उन्हें पाल रही है, ऐसे कुछ इंसिडेंस देखकर ही इस इंटर्व्यू में आया हूं, सर? उन्हें ये पावा किस ने दी, सर? चाहे वो मैं रहूं, या चाहे कोई और रहे, पच्छतर साल से सरकार है, इसी ब्रहमेजी रहे थे, सर, पर उस सरकार की असलियत क्या है, ये कोई नहीं जानता, सर. इस इंटर्व्यू सर, इस नोट प्सूड़ो इंटेलेक्ट्वल मास्टरबेशन? Mr. Abiram, इस टेंपरमेंट के साथ आप इस फिल्ड में काम नहीं आओगे, I'm sorry. Thank you sir, मैंने भी यही रियलाइस किया है, एक सिविल सर्वन के साथ इको क्लैश के वज़े से मैं इस केम में आया था, पर आते वक्त रास्ते में ही समझा गया था, इस खेल में रूल्स नहीं है, बलकि ये खेल ही नहीं, बस खिलवाड है. I'm sorry, चाचाची. ये मेरे भाया की कमपाइल की हुई रिसर्च रिपोर्ट से अंकल, घर खाली करते वक्त मिली थी. मुझे तो ये पक्का एक पॉलिटिकल मर्डर लगता है. I wish I could help, बट सिस्टम ही रिस्पॉंड नहीं करेगा, तो फिर मैं अक्यला क्या कर सकता हूँ? मैं यूएस जाते ही डबलो एचो में रिपोर्ट कर दूँगी, आप यहां से ये केस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? हे मामा जी घर पे आ गए, आएस बन गए, क्या? इंटर्व्यू का क्या हुआ? हो ना क्या है, आपके इच्छा के मुताबिकी हुआ है अंकल, ये इंटर्व्यू में हार गया. आप जाकर वापस वोही टिकेट्स बुक कीजिए. इस बार बिजनेस क्लास में बुक करता हूँ. बाई! इस इस माइ कॉंटाक नमबर. लेट मी नो वन यूर देर. मैं आकर तुम्हें पिक कर लोगी. अभी, तुम जैसे लोगों को इस सिस्टम में नहीं रहना चाहिए, बल्कि बाहर रहना चाहिए, यही देश के लिए अच्छा होगा. जस टेक इज़ी अभी. वोप आल सी यू सून. बाई, अंटी. बाई. बाई. बाई, अंकल. बाई, प्रिया. बाई, अंकल. यू स्टेर विध उस विन यू चाहिए, वोश्यू. बाई. आउट. चल, बैट दे मुझे. एक टपा फे आउट हो जाएगा बोलागा ना? आपर स्रेट कैच लिया ना? ऐसा तो आप नहीं बोलेते. अरे, ये तो अभी से करॉप्शन की इंग मान गया है, यार. चल, बैट दे मुझे. मैं ने दूँगा, मैं ने चोड़ूँगा. बोलाना नहीं. बैट चोड़ूँगा, मैं बैट चोड़ूँगा. तेलरू की निवासी मिस्टर अभीराम ने आइट ने मेक्यानिकल एंजिनियर की पढ़ाई कर गोल्ड मेडल जी दिया है. पिछले चुनाव में इसी यूवक ने चुनाव की विवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया था और खबरों में बना हुआ था. इतना ही नहीं. इस यूवक ने पहले ही अटप्प में आविसी क्राक कर लिया है जो की काबिल एक तारीव है. इस यूवक के इंटिव्यू से कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ साथ सारे पानल मेंबर्स इंप्रेस हो गए हैं. अमेरिका की बड़ी-बड़ी कंपनियों से उनके लिए ओफर्ज आ रहे हैं. See, एनी न्यू मेडिसन और वेक्सिन सेम्बल टेस्ट में सक्सेस होने के बाद यू मार्केट में इंटिडूश करते हैं. पिल्कुल वैसा ध्यान पबलिक एड्मिनिस्ट्रेटी में भी अप्लाई करने पर ही वो एक मैच्छ यो डेमक्रसी होगा. मैं जब से केबिनेट सेकेट्री बना तब से चाहे जो पार्टी हो सारे देश में इंप्लिमेंट करने से पहले एक ब्रिक लेवल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए ऐसी मेरी इच्छा है. मिस्टर अभी, आगे भविष में यूपी एसी कलेक्टर को बनाने के अलावा उन पर राज्य सरकार के जो भी अधिकार है उन्हें भी अपने हाथों में लेकर इसी दिशा में केंदर सरकार ने एक एक्सक्यूटिव अरेंजमेंट बिल का प्रस्ताव लाया है. एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ इसलिए यह मत सोचना की तुम्हें अनलिमिटेड पावर्स मिलेंगी. किसी भी पॉलिटिशन को तुम्हें ट्रांसफर करने का दिकार नहीं होगा. ये एक ही कमफर्ट तुम्हें मिलेगा. इस प्रोपोजल के लिए पहले परियोग के लिए आई-एस टॉपर अभिराम को यूपी-एसी बोर्ट पर्श्रिम गोदावरी जिला कलेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है. इस 25 साल के बैचलर के काम के उपर ही इस बिल का भविश्रे निर्फर करता है. ये केंद्र सरकार के नेतरित्व के अन्याय का एक और निदर्शन है. इट इस एंटी-फेडरल्स एंड आर स्ट्रॉंगली अपोजिंग इस बिल. इस बिल का तीव अता से खंडन करती है. तुनिया के जितने भी लोकतंतर देश है वो इसी मॉडल पर काम कर रहे हैं. असल में डेमोक्रसी इसी को कहते हैं. विद दे सपोर्ट ओफ दे करन्ट सेंट्रल गवर्मेंट, आर टार्गेट इस तो अचीव देट. And mark my words, ये एक्सपरिमेंट जरूर फेल हुगा. ये सब फिस सबलेक्टमась से ये सब कपसे चल रहा है जैसे ही नहीं पता चला सुवे से ये लोग आ गए। इंस्पेक्टर में आपसे राज नेताओं द्वारा फिजे गए उन गुंडों के बारे में नहीं पूछ रहा हूं इसके बारे में पूछ रहा हूं इन्हें तो दो हफ्ते हो गए सर जब ये बीमार पड़ते हैं तो हॉस्पिटल ले जाने पर एक के जगा पर दूसरा आके बैठ जाता है डिमांड्स पूरी होने तक चाहिए जितना भी वक्त लगे टेंट नहीं हटाएंगे ऐसा कह रहे हैं ये लोग तो फिर हमें और आई इये बिस दे शोलचर अइब मोच फिर के करा दे आँप हैं ये जले के सिर्ट प्र तैन कैक शोलचर अज तक इस जिले के बडूर कर दाव हैं इस जिल्यक्टर का बंदे मोट ठोड़ के बिभी तो प्लिछर को प्लीड ने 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 अड़ना ओछिए अज़ना अड्सल का भविश्य एक पॉलिटीशन के हाथ में हुआ करता था लेकिन आज से वो यूपी एसी बोर्ट के हाथों में है मतलब इंडिरेक्टली वो भविश्य मेरे हाथों में है इस बात का ध्यान रहे एज यू आल नो कलेक्टर is the supreme authority of the district and I am that supreme authority पुराने तरीके में और नए तरीके में एक ही फर्क है अब तक पॉलिटीशन के घरों में सीक्रेटली हुए सेटल्मेंट्स आज से यहीं लीगली पब्लिकली और पीसफुली होंगे चुटकी बजाते ही व्यवस्था को बदलने के लिए ये कोई सिनवा नहीं है ना ही मैं भारतियों हूं और ना ही कोई अपरिचित बुरे होकर जीना चाहने वाले को कोई नहीं बदल सकता सिस्टम के मताबिक सजा देने के अलावा आप मेंसे कई लोग अच्छे ओफिसस बनकर जीना चाहकर भी ना जीने वाले हैं उन्हें वो मौका देना ही मेरा लक्ष है और वही असली बदलाव होगा नया आने वाला हर कोई ऐसा ही कहता है सोचकर मजाग समझने वाले पास के जिले में अभी से ट्रांसफर करवा लो वरना तुम्हारा करियर बरबाद हो जाएगा ये मेरी गैरेंटी है एसपी सर सर उस दिवरेकर गुना की केस फाइल लेकर मेरे रूम में आई अब तक 14 मुर्डर्स चार रीप्स कुल मिलाकर अठरा प्राद है छे महीने से शुटेट साइट का ओडर है हाव दू एक्स्पेशल टीम के साथ छे महीने से ढूंड रहे हैं हम लोग आपको ऐसे नैसाय जोइन किये कितने दिन होया है तीन महीने सर शुटेट साइट आउडर का मतलब क्या है जेल काट चुका कैदी बाहर के लोगों को और उनकी मान मर्यादा को हानी पहुचा रहा है सर उसे देखते ही गोली मार देने का कोर्ट का ओडर है सर वो तो बाहर के लोगों को अच्छी तरह दिखाई दीता है कहीं आपको कोई सिलेक्टिव विजिन नाम की बीमारी है सर जिस दिन से आप आए हो उस दिन से मेरी परिमिशन के बिना मेरे स्टाफ को बुला कर उन्हीं के सामने साफ साफ मेरी बेज़त ही कर रहे हो यानि अब ये लुका छुपी किसलिए अच्छे से बात करते हैं नाम गुना को टच किया तो विशाखावानी से वार डिकलेर करने जैसा ही है ये गुना के साथ साथ उसे मारने वाला भी समाधी में चला जाएगा ये बात गाउवाले सब जानते हैं इस ट्रांसफर से हमें कौन बचाएगा सर इस ड्यूटी के साथ साथ घर में बीवी बच्चों को संभालने की ड्यूटी भी है हमारी सर एसपी सर आप अज़न्टली आजी से बात करके दूसरे जिले में ट्रांसफर करवा लीजे घर की ड्यूटी संभालिए अब जाहिए सर गुना कहां रहता है मैं जानता हूं सर अगर आपका सपोर्ट मिले तो मैं हिम्मत कर सकता हूं सर गुना को शूट करने वाला मारा जाएगा ना चलो वो मौत कैसी होती है मैं भी देखता हूं तर्वर मौत क्पें प्रट में भी से लेजा गी है इ ALL कि को ऑका प्याव tua थाज़ी स्वर्टों जाँ याभना क्लोब घम ख़ूचों घचा यह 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 जू़ कुई एकेशता के क्षों झाल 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 सुधाकर उस डेपार्टमेंट वाले ने भाई तुम्हें मारने के लिए दो कुत्ते निकले है ऐसा बताया अब तक निकले सारे कुत्तों का क्या हाल हुआ यह बताया नहीं क्या तुझे पूछा तो उसने क्या जवाब दिया हम क्या बताये भाई तुम करके दिखाओ ना दो आदमी और दो बंदूक सब कुछ खत्प कर दोगे क्या हुआः हुआ! हुआ! मुरी strain आपका सम के लाइ कि लिव की नव्षा किया को ली कि वद वाफ ली वाफ िकना आपया सत कि यु अब होि कि युद आप심िया कि अ युद contradictी है जड़ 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 याँ याँ है होई हाँ हो ही पर जूप। पर फॉड़ीज जुड़ीज जुड़ीज है हाँ मुझे छोड़ दू, सर, आप क्या हाँ जोड़ता हूँ, सर, एक बात बिल्कुल सही कही तुने, नहीं, सर, जान बहुत नाजुक चीज है, उफ करते ही बुझ जाती है, चाहे वो तेरी हो, या मेरी हो, अराम से, अराम से, उस तरफ से, उस तरफ से, उस तरफ से, अराम से ये खामाय हो, एक पामWind , सर, मिष् Schutz खार गामी, छिर भाम सय, खज़ चाहे क्पतर ही, सर्प्सर प्लिए मेरी हो, काई भाचना है लाड़ता है, करता के हैं पाम सर, टतर, हंता है, माइरा माइरा इनके साथ तो बच्चे भी होंगे जाकर देखो ये सर् माइरा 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 दॉक्टर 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 निर्बंद से मिली लड़की एक एनार आई है पता चला कि आज सुबत तीन बजे एंकाउंटर आपरेशन पूरा हुआ है ऐसा पुलिस बता रही है आगे के जांकारी के लिए अगे के इलाज पूरा खरवाने के बाद अमेरिका वापस लौटरी थी और फिर रहे गुना को खोश लिया है और वो 18 केसिस में मुख्या आरोपी है जिला कलेक्टर मिस्टर अभिराम के आते ही उन्होंने खतरना गुंडे गुना को खोश लिए के लिए कलेक्टर अभिराम ने चार घंडे की महलत दी है उसको मिल्टिपल फ्रैक्शर है और इसके सीर में लगबग 40 ठांके लगेंगे बट शेज लगी शेविल सर्वाइब पर उसको बार-बार टॉर्चर करके रेप किया गया है हुआ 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 है हुआ हुआ है है हुआ है हुआ है थे शेट शवाइब तरह कि बहुत थे रिखिङ है मौन है बच्छों के बरे में बच्छों के बारे में पता चला कर दो हुआ है मौन गए भून आड़ा सर थे इंड जो क्यों मार दिया और बोडीज को कहां भेखा गुना के अलावा कोई नहीं जानता है सर नाली के केड़े है सर अभी मार देता हूँ एंकार्टर बता देंगे सर भूलना मत आज हमारे घुस्से में न्याय है मार देंगे करल उसे स्पी जैसा कोई किसी और केस में असली आरोपी को छुड़वाने के लिए इसी तरह एंकाउंटर के नाम से मासूमों को मार डालेगा रोक पाओगे क्या रोक पाओगे क्या तुम अन्याय होने वाले हर बार कानून को अपने हाथों मे लेकर चंता पुलीस मीडिया अन्याय व्यवस्था को कंट्रोल करते हैं तो इसे व्यवस्था नहीं कहते कोर्ट और से गुना जैसे आरोपी को मारने के लिए बिना कोर्ट में पेश की आरोपी को मारने में जो फर्क है वही व्यवस्था है सारे गुनाकारों को कोर्ट में प्रेसेंट करो लोग भूलने से पहले ही इन्हें सजा दिल्वा दो अगर और कुछ करोगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा सी एम साब का कौनोय आ रहा है रास्ता क्लिया जान को खतरा नहीं है फिलहाल वो अन्कॉंशियस है केस कौन हंडल कर रहा है डॉक्टर डारेक्टली कॉलेक्टर साहब हंडल कर रहे है आप लगों का काम है आप ही कीशी है ओके सर गोपाल येस सर तुम यहीं रुको और सब कुछ संभालो ओके मैडम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कहा था और इसने कले में बांदी नालायक कहीं का इस एंकाउंटर में आप नुख रहेगी जिना आपका दिल्स नहीं है क्या यह वाद सच्छे माँ पहले तो इस हास्से से जूज रही विक्टिम जल्दी से ठीक हो जाए यहीं प्रार्थना है इस इंसिडेंट में पकड़े गए सारे गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले नियाय विवस्था को यहीं विंदी करती हूँ गुणा को हमारी पार्टी ने पाल पोस्ट कर रखा है विरोधी पार्टी तो यहीं प्रचार करती है वो छे महिने में जो काम नहीं कर पाए वो हमने छे हफ्तों के अंदर-अंदर ही करके दिखा दिया इस हिसाब से गुणा को किसने पाल पोस्ट कर रखा था यह आप ही सम पासिंग पॉइंट है बस। राष्ट्रो के सारे माफिया का अंत करना ही हमारी पार्टी का लक्ष है। और वो इस एंकाउंटर से शुरू हो गया है। सारे राष्ट्रो में इस तरह के काम करके हम राष्ट्रो में शांती फैलाना चाहते हैं। पॉलिटिकल लेडर्स हमारे डिपार्टमेंट को फ्रीडम देंगे तो रिजल्ट्स कैसे होंगे यह आप सभी ने देखा है हम चाहते हैं कि आगे भी यह सपोर्ट ऐसा ही चलता रहा इस एनकाउंटर के मामले में तुम देख लो जुछ सर जस्ट अ मिनिट सर सीमजी ने इस केस को परसनली मुझे हैं तुम मुझे आने से मना किया है सर ऐसी बात नहीं है जिसका काम है वही इसे अच्छे से कर सकता है कलेक्टर होने के नाते जिले में कोई भी काम हो वो डिरेक्टली हंडल करने का अधिकार है मुझे आफकोर्स सर आप ही फाइना अथॉरिटी है सर ये लुक कौन है दुनिया में कहीं बर्भी युएस सिटिजन्स पर क्राइम होता है तुमाहा के कॉंसुलेट असिस्टंट की हेल्प करना उनकी ट्यूटी है और उनका साथ देना हमारी ड्यूटी है अनी कंसर्न्स? अब नट अदॉल सर नो प्रब्लम सर नो प्रब्लम इस दिस अमेलिसन गोई इन देर? यस मैम किन आ चेक? इस इस रॉंग डोसिज प्रिस्क्रिप्शन किस ने दिया था? चीफ डॉक्टर ने दिया है पेशंट कुमारने का ट्रेटमेंट चल रहा है यहां मांड यू लैंग्वे सर यहलो कॉन है? यह गांस्टियर्ट ऑफिस्योस हाइपटोनिक सिलिंटे में 30% जलेटॉल दिया है इससे पेशंट की मौत हो सकती है, आपको नहीं पता क्या। इससे लिखने वाले आप ही हो ना? सर वो कोई गल्ती से हो गया, सर शिष्टर निकल दो निकल दो उसे प्लीज गेट नियू स्लाइब इंसानों की जान जाया सी घलती को घलती नहीं कहते हैं बाहर चलिए सर यहां क्या चल रहा है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूं आप जाकर दूसरे पेशेंट्स को संभालिए कौन हो तुम यहां क्या कर रहे हो विशाखावानीची का पीजियों हो सर लड़की के प्रोग्रेस का ध्यान रखने के लिए कहा है प्रोग्रेस यह बात है कर दो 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 झाल झाल जोइक जो प्रोटी Macko कर शंच्छ न थो कर दो सब्सक्akap जो कर हम वाफ के थीक tribute भाया उप्लीन य्कित रहना अर्वार्डी इंपॉसिल भाया थे धना टार ने ब capabilities घ्म I know please let me talk to her Excuse me sir you cannot go inside I am her close friend Please let me in No sorry you can't go in Mayra Excuse me Mayra You can't go in Mayra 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 Excuse me please listen Mayra Please listen Mayra Please understand You can't go You can't go in sir She is calling me Let me go in What the hell is that Hello madam हालाथ हाथ से निकल चुके है, वो अंदर गया है उन लोगों ने जिस तरह अरण को मारा था हूँ, वैसे मुझे भी मारना चाहते थे मैं लड़की हूँ ना इससे लिए इस तरह मारने की कोशिश की मुझे कंट्रोल करने के लिए मेरी आखों के सामने बच्चों को इस वक्की ब्रेकिंग न्यूज, मम्दा हॉस्पिटल में जो रेप विक्टिम है माईरा हांसन उन्हें अभी अभी होश आ गया है ऐसा डॉक्टरों का कहना है लोग माईरा हांसन की तबियत के बारे में अपडेट जाने के लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं माईरा, मुझे बस एक बात बताओ तुम अन डॉक्यूमेट्स के साथ आगरी बार किससे मिली थी मैं यूएस चाहती ही डबलू एचो में रिपोर्ट कर दूँगी आप यहां से ये केस रियोपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकर सर इसे रेप कहा जा रहा है आखिर ये नेप हुआ कैसे कितने लोगों ने में तरगी रेप किया है क्या इसे गैंग रेप कह सकते हैं सब प्लीज कहिए कि इस बारे में आपका क्या कहना है यह यह रेप है हां यह देश का सबसे भायानक रेप है यह सिर्फ एक लड़की पर हुआ रेप नहीं है हमारे 75 साल के लोग तंदर पर रोज हो रहा रेप है प्रकृती, परियावरन, प्राणों पर हो रहा रेप है यह इस रेप में विक्टिम एक नहीं है बल्कि माइक्स कैमरास पख़ड कर खड़े रहने वाले आप लोग यह सब देख कर सुनकर भी कुछ ना करने वाले लोग इस रेप में सजा पाने वाले गुनहेगार चार नहीं है बल्कि एक सामराज जही है तिस इस माइ वाइफ राधिका छे महीनों से बिना के और होने वाले एक नसों की बीमारी की शिकार हुई है आज इसकी दड़कने रुक गई है मेरे लिए मेरे बच्चों के लिए दड़कने वाला दिल मैं आश्रम मेडिकल कॉलिज में नियोरोलची डॉक्टर और प्रोफेसर का खाम करता हूँ कॉलिज में पढ़ाही के दौरान ही मैंने और आधिका ने शादी कर ली मैंने जब से प्रेक्टिस शुरू की है मैंने किसी को ना समझाने वले नसों की बीमारी से बाधित होने वले केसिस फेस की है महीने दर महीने उन पेशिंट्स का काउंट बढ़ता ही चला गया हमारे जिले में अब तक 3,000 केसिस रजिस्टर हो चुके है मेरी वाइफ पेज बीमारी से सिख हुई तभी उसके बारे में एक क्लू मिला इस बीमारी से बाधित सारे पिशिंट्स में एक कॉमन हैबिट होती है हर रोज फिश खाने की वो फिश तेलरू में बढ़कर मच्सेगंदा फिशरीज के जरीए डिस्रिबूट होती है तेलरो में असी टकका फिश टैंक्स मत्से गंदा फिशरीस के लीज में हैं मीट शॉप्स में बचे हुए वेस्ट को मरे हुए जानवरों के एक केमिकल में बिगला कर मचलियों को आहर के रूप में देते हैं मचलीयों जलदी से बढ़कर ज्यादा मुनाफ़ कमाने के लिए वो ऐसा करते हैं थी साल से इस नदी में मचलियों का इसी तरह से पारा जा रहा है इसके करण सारा तेलरो सीला इस नाम के बैक्टिरीया से मर चुका है ये बैक्टिरीय नदी के हर मचली के अंदर है काफी हग तक हमारे खाने से पहले ही वो बैक्टिरिया मर जाता है पर कुछ रेयर केसिस में वो जिन्दा बच जाते हैं और डेरिकली प्रेइन पर अटेक करते हैं इस बीमारी से आने वाले हर पेशेंट में ये बैक्टिरिया पाया गया है पंचियों की संख्या कम होती जा रही थी तो पंचियों को जीवन ना देने वाली नदी इनसानों को जीवन कैसे दे पाईगी आसपास के लाखों एक रखेत बरबाद होने का कारण और किसानों के आत्मात्याओं का कारण भी यह पुलूशन ही है सिर्फ नाम के लिए यह अच्छे नदी का पानी है पर यह पानी पीने के यह उप्योग करने के लाहिग में है यह कंदगी आसपास के लाखों जिन्दगियों को इंफ्लूश कर रही है और इसे निकलेट करके बैठना एक जिन्दा लाश के जैसा है अटरा साल की उम्र में यूए सिटिजन्शिप छोड़कर इंडिया में पढ़कर यहीं पर सेट्ल हुआ है इन रिपोर्ट से एक्षन लेने के लिए भारतियत आपने मूह पर लपेट कर भारत तेश को अपने कंधों पर ढो रहा है अपने ओफिशल से मिला यह असली इंडियन वरुन हैंसन हमारे डीसी से मिलने के बाद वो कहीं दिखाई नहीं दिया उसी डीसी से मिलने के बाद इनकी बहन फिलाल हॉस्पिटल में इलाज पा रही माईरा हैंसन वो भी फिर दिखाई नहीं थी सर, मैंने अपनी ड्यूटी की थी, आफिसर्स को इन्फार्म किया था यूर नट अ पोस्मेन, मिस्टर नश्रत, नट अ पोस्मेन, जिम्मेदार डीजी होने के ना थे, एक मरंड कांड में आपका रिस्पॉंस इतना ही है सर, वो रिपोर्ट बेसलेस है, रिसर्च गलत है, हमारे पब्लिक हेल्थ ओफिसर ने काउंटर रिपोर्ट गी थी, सर सर, वैसे रिपोर्ट बनाने के लिए कहने वाले भी डी सी साव है ऐसा करने के लिए मुझे भी ओपर से ओडर आया था, सर इस सरब सजाईए, सर कि क JULI बड़े हागी है कि सरफी जाईए, प्रुने काच Clean किसा लिए मुझे संचले मुझे भी मअनगर रिफिसर फब्लिक चमापर बनाने जर bisa कि ऑ। दर वा है सर वालё कि ut खबुखेंविसर रिचर पत्तर बने जर नीच्छे और डाविन की दुन्या में बापू और हल्दान कर एक बापू ने मेरे पिताजी को गिफ्ट किया था, दूसरा मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट किया, इस से ज्यादा मेरी इन के लिए और कोई वैल्यू नहीं है, प्लीज, बोलिए, जनम देने वाली मा की तरह होकर, आप किसी की जान कैसे ले सकती है, फिलोसोफी के बार में बात करने आया हो, या अपनी प्रॉबलम के बार में बात करने आया हो, तेलूरू से जो प्राण अपने निकाले हैं, उन्हें वापस लोटाई है, यही मांगने आया हूँ, क्या कहा, लेकिन जो प्राण निकल चुके वो लोटते नहीं, अपनी मुठी से मुक्त कर दोगी, तो तेलूरू में प्राण वापस आ जाएंगे, यही प्रकृती की शक्ती है, पर तेलूरू के सहारे धाई लाक वोटर्स जीते आ रहे हैं, फिर उनके प्राण का क्या होग उनकी जिन्दगी के बारे में सोच कर ही, यह प्रोपोजल लाया अपोजिशन जब आवर में था, तब तो ऐसा नहीं हुआ, अब हो जाएगा ऐसा लगता है तुम्हें तो फिर एक्जेकेटिव होने के नाते, खुद से ही एक्शन लेने के अलावा, और कोई रास्ता नहीं है माडम एस पर कॉंस्टिट्यूशन, कानुनी सभा आदेश के मताबिक ही, उद्योगियों को काम करना चाहिए लगता है, यह बात भूल गए हो तो एस पर कॉंस्टिट्यूशन, कानुनी सभा आदेश मारण उनका कारण बनता है, तो उद्योगियों को फॉलो करने के ज़रूरत नहीं है, फॉलो करेंगे तो आप जैसे लोग हिटलर बन जाते हैं हिटलर हो या गांधी सब जन्ता की ताकत से ही लीडर बने है, और जन्ता मेरे साथ है, जिन्दगी और मौत का फर्क बता चलने के बाद, जन्ता जिन्दगी को चुने की मैडम, आपको नहीं चला तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ राष्ट्र में पहली बार कॉप सूसाइटी का निर्मान करने वाले एक फ्रीडम फाइटर की कहानी असली लोग तंत्रा लोकल गवर्नस में हैं ऐसा लोगों को भाशन दिया करता था लोगों की जिन्दगी सवाने के लिए कम्यूनिस्ट जंडा लेकर सड़क पर निकल पड़ा सब को सुनने के बाद, इलेक्शन से पहले ओपोनेंस ने डाली हुई खांस खाकर आने वाले पाच इलेक्शन में उसे डिपॉसिट भी ना मिले इस तरह हरा दिया उन्हें ही लोगों ने एमेजंसी का सामना करते हुए पुलिस की गोली बारी में अपने दामात को खो दिया तेरा मही ने जील में सड़कर लावारिसों की तरह मौत को गले लगाया उस इनसान का नाम है हनुमंत्रा उनकी बेटी का नाम है विश्या खावानी पिता के लाश को चिता देते वक्त कर भी नी थी उस दिन उसने चिता को आग लगाई अपने पिता के लाश को नहीं बल्कि पिता के अंदर समाई सच्चाई को आग लगाई और उनकी लाचारी को उस आग को अपने सीने में रखकर अपने पिता को हराने वाले तंत्रों को अपनी मुठ्टी में रखकर जीते हुए जी रही हूं आज मतलब जनता को उल्लु बना कर जीना ही आपका तंत्र है एक काटूनिस्ट के बनाय हुए एक घटिया काटून को प्रिंट करने से मना करने वाले एक तमिलियन पर घुसे से बॉम्बे से साउथ इंडियन्स को मार कर भगा कर प्रजानायक बना और उसके कुछ साल बाद तक नॉर्थ इंडियन्स को अपने राज्ये से भगा कर राज के शक्ती बन चुका था वो फैसिस्ट फैमिली आज उस राज्ये की रोलिंग पाटी है जाती के नाम पर हमारे देश को अलग-अलग करने वाला हर एक गधा एक नायक है सब सीडी के जरिये सबको आलसी बनाने वाली हर पाटी एक रोलिंग पाटी है जहां अज्यान इकठा होता है वहीं धोखा पैदा होता है कलेक्टर मौत क्या है और जिन्दगी क्या है तुम समझाओगे तब भी वो नहीं समझेंगे तुम्हारी आखे गंदी नदी को देख सकती है और मेरी आखे पूरे मेले समंदर को देख रही है डार्विन के कहने के मताबिक बंदर ये आगे चलकर इंसान बना है किसी भी लोग तंत्र में at any given point of time अस्सी प्रदिश्यत वोटर अभी भी बंदर है इस होशेर माइनोरिटी के पास उस बेवकुफ बंदर के पास एक ही पावर है वोट और ऐसी विवस्ता से क्या मिलेगा और आजगता क्या लावा उन में से जो भी उस बंदर को चाला किसे सिखाएगा वही उस पिरमिट पर होगा और इसी ले चाहे कोई भी डेमोक्रिसी फंक्षन हो तुमारा जो इश्यूए उस पर मेरा एक्विशन सिंपल है नदी के कारण बादित हुए लोग केवल एक लाग है अलाप आने वाले वोटर्स की संख्या धाई लाग है यही मेरा हिसाब है और इस प्यूर ले डेमोक्राटिक इस होल थेरी में आप एक छोटा सा लोजिक मिस कर गी मैडम इंसान यहां से यहां तक चेंज तो हुआ है पर इस चेंज को चलाने वाली एक शक्ती है आज आज आपके सामने खड़े होकर सवाल पूछने वाला मनस साक्षे इस वर्जन से नेक्स्ट वर्जन के इंसान में बदलने के लिए आपको एक हफ़ते की महलत देता हूँ अगर तब तक आपके मन में बदलाव आया तो उस रास्ते पर हम एक साथ चलेंगे वरना इसी पहाड से नीचे गिर कर चरित रहीन हो जाएंगे आप बिलकुल हिटलर की तरह और आपको उन परिणामों के खबर नहीं है और मैं उन परिणामों को देख रहा हूँ थैंक्स पो यूर टाइम परिणामों के खबर नहीं है एक साथ परिणामों के खबर नहीं है अलग अलग करके प्रांथिय पार्थी को मिटाने के लिए केंद्र सरकार चाल चल रही है उसका एक भाग ये नया कलेक्टर है जो तुम्हारी बली चड़ा रहा है इस कैम में मुझे फसानी की कोशिश में वो तुम्हारी पेट पर लात्मा रहा है इस पल से मत्या गंदा फिशरी इस मेरा नहीं है तुम्हारा है इस कंप्री में हर एक मत्यकार एक स्वान का हिस्सेदार है विशाखावानी जिन्दाबार विशाखावानी जिन्दाबार आप गुस्से से रास्ता रोको के ये जानते हुए भी आया हूँ क्योंकि इस नदी पर आप सभी का हक है पर अभी भी क्या वो नदी आपकी ही है चालीस साल पहले आसानी से यहां मचलियां पकड़ रहे थे तब तक वो नदी आपकी थी पर जब जीवन देने वाली इस नदी को लीस पर छोड़ दिया गया उसी दिन ये आपके हाथों से निकल गई या फिर मुझे बताईए आपने इससे क्या पा लिया एक के काम पर चार खाते हुए अपनी बढ़ोत्री में आप ही अरचन बन रहे हो अपना आलसी पन यहां लेटा कर रखे अपने बच्चों को भी विरासत में दे रहे हो इस बांद को तूटने से नुकसान आपका नहीं होगा आपको इस चक्र में भसा कर आपसे दस गुना ज्यादा कमाने वाले इस सोसाइटी के प्रेसिडेंट्स आपसे हजारों गुना ज्यादा कमाते हुए आपके भविश्य पर सिंगासन डालकर बैठी हुई वो न्यूकता है आपका डर, अग्यान, मासूमित, विश्वासी उसके सिंगासन के चार पैर है उस सिंगासन को बचाने के लिए, अपने गुनाहों को चिपाने के लिए आज आप सभी को उस कमपनी में भागीदार बनाया गया है पर उसका लाब कभी भी आपको नहीं मिलेगा, यही सच है इस नदी में क्या हो रहा है आप जानते हो, वो गलत है ये भी जानते हो पर उस जाल से निकल कर पहार देखने के लिए डरते हो किस लिए डरते हो, आखिर किस लिए डरते हो आलस के लिए या न्याए के लिए सौ साल पहले वेंगी राज समराजे को बचाने के लिए और इसा से आये वीर हैं तुम्हारे दादा और परदादा तुम्हारी तरह हरबात और बदलाव के लिए वो तो नहीं डर गए थे ना एक बार डर नाम के इस बांद को तोड़ कर देखिए तो सिंगहासन के पैर टूटेंगे इस मां के हदकडिया खुल जाएंगी देलुरु में एक बार फिर जाना आएगी तुम्हारे साथ साथ उन किसानों को भी जिन्दगी मिलेगी आसानी से मचलियां पकड़ने की शक्ति आप सब में है कुल वृत्ति के आगे आपके बच्चे भी अपनी शक्ति के मताबिक आगे बढ़ेंगे मैं यहां आया इस नदी के लिए ही नहीं बलकि आपके भविष्य और आपके बच्चों के भविष्य को भी बचाने आया हूँ तो आप रोकोगे या रास्ता दोगे मर्जी आपकी है पर आपकी इजादत के बिना यहां से एक कदम भी आके नहीं बढ़ाओंगा और एक बांद भी नहीं तोड़ूंगा बच्चों वीड़के बांद जैस जरीक बांद रास्ता देस पर खके भी ठ एए कलिक्टार तुमने कितना लिया इनसे ये नदी हमसे चीन कर तुम उन लोगों को देना चाहते हो क्या अब एक ग्वचव और कितने शाल तुमारी चलेगी हाँ आओ देख लेते हैं चलो रहे मार देते हैं नहीं पोड़ेंगे नहीं किसी का शांस मार देंगे कर तो कर दोड़ें वागोः इसनीर कर दो कि पूछायं कर दो, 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 क कि अहुखग!!! कर इं। देब्थ mayoría कर देफ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो ख etme बंवादे लो start बंवादे लो झाल हर झाल हर वो बंवादे लो बंवादे लो सब्सक्तों सब्सक्तों बतालीश! जालेश जख पुछल! फालेशवायदग! बतालेश फिर फिर प्रीश में कर लुड कर दो करता कर लो कर दो झाल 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 क्या हुआ? इस दुरखटना में कुल 15 लोग मारे गए हैं और 22 लोग घायल हुए हैं शांती कायम रखने के लिए टेलरू के ग्राम में और आसपास की जिगहों पर 144 सेक्शन लागू कर दिया गया है कलेक्टर अभिराम को UPSC बोर्ड ने सस्पेंट कर दिया है इस संघटना से लेजिसलेटिव कंट्रोल से एक्जेगेटिव ब्रांच को अलग करने की राय केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा कर रही है प्रजा की समस्याओं के बारे में कोई जानकारी ना रखते हुए गैर सिमेदाराना काम कर इस मौत को अंजाम दिया गया है ऐसा कहकर कलेक्टर अभिराम का कई राजकिये पार्टीज के नेताओं ने विरोध किया है मैंने पहले ही कहा था कि कलेक्टर अभिराम फेल हो जाएगा केंद्य सरकार ने इस संघट्टा में तुरंट फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर के अंतरगत एक ट्रिबिनल का आयोजन किया है तलर उस क्याम को कवर अप करने में कलेक्टर अभिराम के पिता का होना भी एक विशेश बात है अब ट्रिबिनल का फैसला क्या होगा असेजी का इंतिजार है हलो गुस्सा आ रहा है ना पर मुझे तो तुम पर इस वक्त तया आ रही है ऐसा लग रहा है कि मेरे पिताजी लोट कर वापस आये तुम्हें जिस परिडाम की खोज है वो तुम्हें जंदा में कभी नहीं मिलेगा इस देश में कोई भी आरो के बढ़ाई, व्यवसाय, बरियावरण, इकोनोमिक के बारे में नहीं सूच रहा है उनकी सोच सिर्फ जाती मत भेद उस वक्त की जरूरत को पूरी होने तक सिमित है उनका बदलने का इरादा नहीं है और बदलाव लाने का हमारा को इरादा नहीं है तुमने गुणा को मारा पर मेरी कोई प्रदिकरिया नहीं थी जानते हो क्यों क्योंकि उस बांद पर हजारों गुणा मौजूद हैं। फर्स्ट फेलियर है ना। बहुत दर्द देता है। दीरे दीरे आदत बढ़ जाएगी। हर फेलियर हमें असलियत के और खरीब ले आता है। और विवस्त हमें मिला देता है। हेलो दीदी। अभी, पापा अभी तक घर नहीं लोटे, बहुत डर लग रहा है। पापा किसानों के साथ गये हैं अभी तक नहीं लोटे। तुम खबर आव मत, मैं देखता हूँ। अभी, what's happening? मायरा, टोर लोग कर लो, किसी को भी आने मत देना। अभी? करतु देखता हुए जए, झाली, बहुतके लोग बड़ canृ लू यूपके लोग कर लोगम होँ दूए अँए यूप waiter अग्जाओ कर दो कर दो रहने दो रिश्वत लेकर घलत नहीं करूंगा और अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लोगा स्टे ओर्डर किसी भी वक्त आ सकता है लेट स्पीड अप देख लो सारे एक्स्प्लोसिफ सही जंग से लगे हैं कि नहीं आस पास की बिल्डिंग्स को नुकसान न पहुचे ओके जीरो टॉलरेंस कुनो प्रब्लम हाबेना शाहिब अमिश अप देखें ने वो ओके पापा हाँ क्या पूरी बिल्डिंग एक साथ गिर जाएगी वर्ल्ट्रेट सेंटर की तरह हाँ बटा ऐसे एक साथ कैसे गिर जाएगी क्योंकि डाइनमैट्स एक साथ उडाएंगे कितने डाइनमैट्स लगाए हैं यह क्या मजाग चल रहा है हमने आपको नोटिस भेजा था लेकिन बिल्डिंग बनती रही हमें इसे गिराना होगा साथ अरे छोड़ना तु किससे बात कर रहा है तुझे पता है राहूल सेंगुपता के साथ मैं चीफ मिनिस्टर का भती जाहूं और इस शहर का सबसे बड़ा बिल्डर I know, sir तेरी प्रॉब्लेम क्या है? क्या चाहिए? I just want the building to come down, sir क्या बात कर रहा है? पूरा बिल्डिंग इरा देगा? पर ये बिल्डिंग पार्क पर इलीगली बनाई गई है सुन तुझे बिल्डिंग में दस फ्लाट दे दूँगा छोड़ दे इसे रिश्वत लेकर गलत नहीं करूंगा अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लेता है You happy? खुश हो ना? Ready, sir On count three नहीं इवैक्वेट हो गया ना? One ऐसा मत करना Two Nasrat Three Trigger Double Trigger क्या हुआ? Okay Come on Come on Come on Come on Come on Babi बेगा पिने कुछ। च이äl .... चरहे जरे टो कि काथ बेगा बाया इज कार्णा बुक बेगा बेगा राहुल सेन गुपता ने तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है सिस्टेम के साथ खिलवाट नहीं चलेगा वो तुम्हें मारना नहीं चाता वो वस तुम्हें तोड़ना चाता है अब तुम्हें तूट चुके हो और हमेशा के लिए ऐसे ही रहोगे ख्रुए और हमेशा के विए प्रुम्हें तुम्हें अब प्रुम्हें नहीं हो जो प्रुम्हें मेरे पापा मुझे वापस मिल जाएंगे ये छोटी सी आस लेकर इस गेम में आया था मिस्टर दश्रत मैं आपको आप से मिलाने आया था मैं हार क्या आपका इस तरह आपमान करना मेरा इरादा नहीं था मिस्टर दश्रत सुच रहे हो कि एक गुण्डे ने मेरी पत्नी और बेटी को मार दिया तो मैं हार गया वो राक्षस तो पूरी दुनिया में है पर उन्हें विवस्था सजा देगी या फिर पालेगी सवाल ये है मैं वहां ट्रेन में नहीं हा रहा था मेरी असली हार तब हुई जब उन्दरिंदों को साथ लोगों के सामने दो मासूमों को मारने की सजा सिर्फ दो महीने हुई कोर्ट रूम में फैसला सुनाते वक्त राहुल सेन गुप्ता अपनी मुझों पर ताओ देते हुई हसते हुई मुझे देख रहा था उस दिन सच्चाही को तिल तिल मरते हुई देख कर जी रहा हूँ आज जो हुआ वो इस लाश का अंतिम संसकार है बेटा मैं जानता था कि तू अपनी जिखे पर बिल्कुल सही है तुझ से कोई भी गलती नहीं हुई पर तू इस रास्ते पर चलेगा तो मेरे जैसे ही टूट जाएगा यही सोच कर तुझे रोकना चाहा था लेकिन बेटा मैं तेरी आँखों में बेगसी नहीं देख सकता मैंने बचपन से ही तुझे हमेशा मजबून बनाया है बेटा शिद्ध से भागने वाला कायर कहलाता है और मरते दम तक लड़ने वाला वीर होता है मेरा बेटा हारा नहीं है और उसे हारना भी नहीं चाहिए तेरी जीट के लिए ये लाश कैसे कावाएगी ये बता बेटा पापा वापस मुझे रहा दिखाने वाले मार्क दर्शक बनोगी तेरा साल पहले वेस्ट बेंगॉल बोर्ड से बाहर निकल कर एपी पी एसी एक्जाम दिया था एलरू में पबलिक हेल्थ आफिसर की पोस्ट मिली पहले इंस्पेक्शन में पता चला कि पीने के पानी में सील आइस नाम के खतरनाग बैक्टीरिया मौझूद है जब एक्शन लेने के लिए रिस्पॉंसिबल आफिसर से कंसल्ड किया गया तो उस वक्त के कलेक्टर लेट मिस्टर रास सिंग को मैंने रिपोर्ट दरज की थी उस हजारो करोड रुपे के बिजनस की मालिक थी मिनिस्टर विशाखावानी मेरे प्रोपोजल को ये कहकर रिजट कर दिया गया कि ये धाय लाग वोटर्स की जिन्दिगी का सवाल है मुझे धमकी मिली कि इंस्पेक्शन रिपोर्ट को फेक बनाओ वरना तुमारा ट्रांसफर कर दिया जाएगा मैंने सुचा अगर मैंने ये काम नहीं किया तो भी वो लोग ये काम कर वा लेंगे फिर मैंने रिपोर्ट बदर दिया तो उन थी मुझे डिस्टिक डिवलप्मेंट ओफिसर के लिए प्रमोट कर दिया गया योर अनर आज से ठीक चार साल पहले जब किसान बांच से खेतों की बरबादी की समस्या को लेकर मेरे पास आये थे तो मैं जरूरी एक्शन के लिए मत से पालन मंतरी शेरीमती विशाखावानी से सीधे मिलकर एक और रिपोर्ट सम्मीट की थी इस पर मंतरी महोदिया ने मुझे चेतावनी दी थी कि थेलरो को हाथ लगाने से खून की नदिया वहेंगी और मुझे फेक रिपोर्ट बनाने का आदेश दिया जब वरुन हैंसन की रिपोर्ट है तो मैं प्रिविएस कलेक्टर विजे कुमार से मिला और उनसे इस मामले में एक्शन लेने के लिए रिक्वेस्ट किया पर उन्होंने मुझसे कहा कि आने वाले एलेक्शन में मैडम विशाखावानी की पार्टी क्लियर मेजारिटी से आ रही है उनकी मर्जी के खिलाफ जाने से अंजाम बुरा हो सकता है जब फेक रिपोर्ट का आदेश उनसे भी मुझे मिला तो मैंने मजबूर हो कर उसे बनाया और सम्मिट कर दिया विटनिस इस एक्सक्यूज़ पबलिक हैल्थ ऑफिसर मिस्टर रंगनाथ अगर मैं यह नहीं करता तो मेरी जगह पर किसी और से यह काम करवा लेंगे सोचकर मैंने ही कर दिया अब फॉरेस्ट ओफिसर मिस्टर जनादन राओ प्लेडिंग नोट गिल्टी यूर अगर मैंने बहुत सिंपली डीसी जी के आदेशों को फॉलो किया वो काम मैंने ही तो मेरे अलावा किसी और से करवा लेंगे यह सोचकर मैंने ही कर दिया विट्निस इस एक्सक्यूस्ट एक्स कोलेक्टर मिस्टर विजे कुमार प्लेडिंग नोट गिल्टी और अउनर जैसा दश्रत जी ने कहा मेरे पास कोई रिपोर्ट नहीं है रिपोर्ट्स को फेक बनाने के लिए मेरे लोगों ने कभी नहीं कहा सर विशाखावानी का इस मामले में कोई दखल अंदाजी नहीं है श्रिमदी विशाखावानी आई प्लीड नोट गिल्टी यो अनर मैंने इन में से किसी भी ऑफिसर्स को इंफ्लूएंस नहीं किया है और इस बात का कोई सबूत भी नहीं है बाप बेटा मिलकर अपने किये हुए गुनाहों को छुपाने के लिए मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं मैं पिछले चालीस साल से जनता के लिए लड़ रही हूं और जनता के लिए जी रही हूं इस कलेक्टर ने जो जाल भिछाय है उसमें फसकर में अपना वक्त बरबाद नहीं करूंगी इस कैम को बढ़ा हुआ देने वाले डी सी जी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए कोट से मेरी यही बिंदी है अगर ऐसे ही चलता रह तो ल्या हो चुका अगर देख लिया ना कल वो केंद्र सरकार को गाली दे रहे थी और आज जाके उसी से मिल गई यहां जरूरत की मुताबिक अलाइंस इस कैसे बदल जाते हैं क्योंकि यहां सारी पार्टी का एजंडर एक ही है लगता है इन्हें अपने साथ मिलाकर दिल्ली पार्टी गेम खिल रही है इसलिए एक्सपरिमेंटल कलेक्टर को रखा है उनके चेसबोड का तू भी एक प्यादा है बस यह सर आपने न्यूस देखा या आई जस्ट हर्ड सर तो आप जानते हैं कि किस रास्ते पर जाना है अफकोर्स यह सर ठीक है कौन है सर हो मिनिस्टर अब आगे क्या होगा क्या होगा क्या होगा कंफेशन करके प्यादे जेल में जाएंगे और प्लेयर्स बाहर रहे कर और एक नया गेम खेलेंगे मिस्टर अभी राम यह क्लोजिंग आर्ग्यूमेंट Your Honor यह केस एक व्यक्ति के बारे में या एक वर्क के बारे में या गंदरगी में फसे तलूरू के बारे में नहीं है यह नदी ही हम है और यह नदी ही व्यवस्था है इस महीने नौ तारिक को हुआ वाइलेंस किसी के भढ़काने पर तभी के तभी होने वाला वाइलेंस नहीं था कई सालों के लैंड सर्वेस, इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स, हेल्थ रिकॉर्ड्स को फोर्ज करते हुए इस खराबी पर उंगली उठाने वाले आफिसर्स को डराते हुए सामना करने वालों को खत्म करते हुए किसानों और मत्सकारों के बीच श्रिमती विशाखावानीजी ने बनाय हुआ युद्ध वातावरन है वो डीटेल सारे सबूतों के साथ आपके सामने रखी है पर ये विचार उस सच के और इस जूट के बीच हो रहा युद्ध नहीं है सच के और न्याय के बीच हो रहा युद्ध है इस गंदी साजिश की वज़ा बनने वाले वो सारे गुनागार आज राज की अताकत से बचने के लिए अपनी पार्टी को उपर की पार्टी से समझाते के लिए तयार कर रहे है वहाँ का समझाता यहाँ न्याय पर होने वाला अत्याचार है Your Honor, लोग लोग तंत्र का मतलब सिर्फ वोट का हक, चिलाने का हक है बस इसी भ्रम में पर बिना बंधे से तूटने वाली व्यवस्था ही उस लोग तंत्र की बुन्याद है ना जानते हुए अभी भी उस फ्यूडल व्यवस्था में ही जी रहे है जनता ही नहीं, बकि सीविल सर्वंट्स और कोर्ट्स भी उन रूल्स के तले घुलाम की तरह ही जी रहे है सिर्फ उपोजिशन पार्टी इलेक्शन स्ट्राटिशी को सीक्रेटली सुनने के कारण अमेरिका में एक प्रेसिडेंट को ही हटा दिया गया है पर यहां उत्तर प्रदेश में एक लड़की पर रिपीटेडली अत्याचार करते हुए अपने फैमिली मेंबर्स को मारते हुए दो साल तक असेम्बली अटेंड किया एक एमेले ने यही है लोग तंत्र और फ्यूडल विवस्था के बीच का फर्क पुलीस ही न्याई व्यवस्था बनकर एंकाउंटर कर रही है तो सारा देश ताली बजा रहा है न्याई व्यवस्था के लिए इससे बढ़ा कोई अपमान हो सकता है क्या मर्जी के मताबिक गुनहेगारों को बचाते होई मर्जी से लोगों को सजा देने वाले विशाखावानी जैसे लोग ही कानून न्याई और निर्नाय बन चुके है न्याई व्यवस्था अगर अभी नहीं जाग उठी तो फिर कब जगेगी बताई जनता चुनने वाले लेजिसलेटर्स उस लेजिसलेशन को अमल में लाने वाले सिविल सवंट्स न्याई की रक्षा करने वाली जुडी शिरी ये तीन घोडे जब ठीक से काम करेंगे तभी वो लोकतंत्र कहा जाएगा सरकार कहा जाएगा रास्ता भटके होए उस लेजिसलेटिफ घोडे को आपके इस फैसले में बस एक ही सवाल का जवाब ढूनना होगा, यूरोना. तेलुरू में जिस दिन से ये साज़िश शुरू हुई, उस दिन से 133 लोग सोसाइटी के मेंबर्स वरून हैंसन की तरह गायब हो चुके हैं. तेलुरू को जहरीला बनाने में आखिर किस का हाथ है? जीवन देने वाला तेलुरू और कितनी जाने लेगा? और इस नुकसान का जिम्मेदार आखिर कौन है? लास्ट बट नॉट दे लीस्ट, ये सारे स्कैम्स, चालीस साल से सबसे ज्यादा फाइदा किसे हुआ? ट्रक्रिती, प्राण और समाज को एक समान रक्षा ना करने वाला निरने सच में, इतने लोगों की जान लेने वाले असली हथ्यारों को सजा ना सुनाने वाला फैसला, फैसला नहीं, बल्कि वो सड़े हुए तैलुरू के पानी के समान है. I rest my case, your honor. Sir, Sir. तेलरू प्रदूशन पर आरुन हैंसन और अभी राम ने जो एविडेस सम्मिट किये हैं वो पूरी तरा से सच है ऐसा टर्मिनल का मानना है सुप्रीम कोड के आदेश के मुताबिक पांच काउंटर तक ही नहीं बलकि नौ काउंटर तक ज़रूरत पड़ी तो आर्मी की साहता लेकर सभी तेलरू के बादों को मिटाने का आदेश दे रहे हैं प्रजापतिनी दी और व्यपारी होने के नाते तेलरू से सबसे जादा फाइदा उठाने वाली श्रीमती विशागा वानी को प्रतम आरूपी निर्धानित करते हुए उनके साथ साथ जेपिटी कोलेक्टर दशरत, एक्स कोलेक्टर विजे कुमार, फर्स्ट ओफिसर जानारदर राव, हेल्थ ओफिसर रंगनाथन, सेक्शन 299-300-304A-171E के तहर, इंस सब को हम्यारे निर्धानित करते हुए आज इवन कारावास की सजा सुनाई जाती है आड़र, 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 आड़र गोड का डिसिप्लल तोडने के जुर में इन सभी को कस्टडि में ले लिया जाए ए फिर के अंदर फैसला बदल दूगी, देख ले आख ले आख अजाओआइजॉण वह देर दूख जाहाएजुशन नर्सी माँ चोड़ो मज़े चोड़ो मुझे नर्सी माँ क्या कर रहे हो तुम लोग चोड़ो मुझे I'm sorry papa ये मेरी किरफतारी नहीं बिटा तो मेरी रिहाई है चोड़ो मुझे लिव मिया लोग एए तुझे क्या लगता है कि तुझ जीत गया मैं अरा कर रहोंगी तुझे एक हटे में इस फैसले को सुप्रीम कोड से बदल मा दोगी थेखे ना एक हटे क्या अदर फैसला बदल जाएगा I will chain the world in a week Please ma'am, चले हमार सथ थोड़ो मुझे, चोड़ो मुझे Madam? Ma'am? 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 आपका दुश्मन हूँ और ना ही आप मेरी दुश्मन हो. आपके पिताजी और मेरे पिताजी को तोड़ने वाली विवस्था ही हमारी दुश्मन है. ये जीत उस विवस्था पर है. इसकी हक्तार आप भी हो. विशिंग यू वेल मैडम. विवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी, पिटा. ये विवस्था कभी नहीं बदलेगी. लुझ है. लुप, लुझे वेलाव चलोवादी के लिवस्थावणी तरह चलोवादी चलोवादा कभी पाने प्रड़काझा को को विवस्था लंञा को प्रड़का चलोवादी का तरह कॉछ कंसे नहीं दु़। यह कि खूस पाया है? को क्या है खूसरो है? यह किर रहा है हम क्या है? जिलत यह है, आज रहे हैं? बढ़ रुखे उऊ! बांद बादनें आये थे हाँ, हाँ, बोलो, किसने भेजा तुम्हें, किसने भेजा तुम्हें, रुक जो, रुको, कौन नदी पर बांद बनाना चाहता है, बोलो, किसान हें, बाधित हें, इस नदी को छोड़ तो ये कहकर धर ना किया था ना, और अब तुम लोगी, तुम लोगी उस नदी पर बांद बना रहे हो, हलो, ऐमेले यहाँ पर है, आतो, ऐमेले हो तो, क्या हुआ, बोलो रहे, क्यो डर रहे हो, तुम लोग, अब ने ही बनाया है इसमें गलत क्या है तुम्हारी जाती के लोगों ने 40 साल कब्जे में रकर करोडों कमाया है हम भी 40 साल फाइदा लेने के बाद नाएक ही बात करेंगे क्यों भाई मेरी जाती मेरी जाती कौनसी जाती है रहे कौनसी जाती है क्या कर रहे हुआ शर्म नहीं आती तुम्हें किसे क्या बोल रहा है समझ में आ रहा है तुझे अरे तुखाना खाता है या घास खाता है बता बाबु आप जाहिए बाबु मैं यास अब समाल लूगा कल सुबह होने से पहले एक भी बांद बांद नहीं दिखेगा बाबु आप जाहिए यास जाहिए अरे बांद बांद जाहिए प्रश्वार्ण जाचा जी, मुझे माफ कर देना बेटा जाचा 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 बेड़ देना बेड़र कभा नावाँ तेलरू और समुद्र में भी पूरी तरह छान बीन करके हमारे कलेक्टर अभिराम जी की बोड़ी को लेकर आएंगे आएंगे पूरी पूरी झाल साहर reps अभिराम तरह जाएंस्की एकार समीघन गपिराम जीक्त तेलर और सम्क्रांथ-र अदू एग्याम जासक हा, समय हमे टोगे हमारे कारन तूरी तरह हमारे की ओ कर दोस हिसे लन ynके एकिकना संथ्टर